नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में दोस्तों आज किस वीडियो को लाज तक जुरूर दखिएगा बेलकुल असकिप मत किजिएगा क्योंकि आज किस वीडियो में आपको बताऊंगा एक कमाल का ट्रीक दोस्तों जब भी आपके फ्रेंड आपके वाटसेप पे या फिर फेस्बुक पे कोई फोटो डलता है तो आप सुचते हैं कि ये फोटो किस बंदे का है और ये फेक है या फिर इडिट किया हुआ है तो आज किस वीडियो में आपको यही बताऊंगा कि आप कैसे पता लगा सकते हैं कि ये फोटो किस ब्यक्ति का है और साथ ही साथ आप उसके एडिटेस के बारे में भी पता लगा सकते हैं और भी उस फोटो के डिटेल के बारे में आप जनकारी ले सकते हैं तो दोस्तो वीडियो को अंग तक देखिएगा और एक छोटी से टिक के बाद हम से आप ये सभी पता लगा सकते हैं तो दोस्तो वीडियो को सुरु करने से पहले आप सिर्फ छोटी सी घुज़ा पता कीसी भी फोटो की डीटेल जानने के लिए उस photo के बारे में जनकारी हासिल करने के लिए open करते हैं अपने Chrome browser को दोस्तों अगर आपके phone में Chrome browser नहीं है तो सबसे पहले Chrome browser को install कर लिजिएगा और Chrome browser install हो जाने के बाद आप उसे update कर लिजिएगा Chrome browser open हो जाने के बाद आपको यहाँ पे search box में type करना होगा Google.com यहाँ पर टाइप कीजिएगा Google.com टाइप कर देने के बाद आप इसे search किजिएगा search कर देने के बाद आपको यहाँ पे click करना होगा सबसे ऊपर में इस corner पे corner पर click कर देने के बाद यहाँ पर scroll down करके नीचे के तरफ आते हैं तो यहाँ पर एक option मिलेगा यहाँ पर लिखा हुआ है देज्टब साइट तो यहाँ पर क्लिक किजिएगा यहाँ बोक्स को आप अब camera वाले ऐकोन पर क्लिक कर देने के बाद यहाँ पर आपको दो option मिलते हैं पेस्ट image URL और यहाँ पर एक option मिलता है upload an image अगर आपके पास कोई image का URL है तो यहाँ पर आप इसे पेस्ट करके उस photo के डिटेल के बारे में पता लगा सकते हैं लेकिन अगर आपके पास वह फोटो वाट्सेप या फिर फेस्बूक के थ्रू आया हुआ है और आपके फोन की गैलेरी में है तो उसका डिटेल जानने के लिए आपको यहां पर किलिक करना होगा यहां पर click किज़ेगा चुज फाइल चुज फाइल पर click कर देने के पाद यहां से आपको अपना पर इस तीन लाइन पर click करके आप अपने gallery को open कर लीजिएगा यहां मैं अपने gallery को open कर रहा हूँ gallery open हो जाने के पाद यहां पर कुछ photo है मैरे gallery में for example के लिए मैं इस photo का detail जानना चाहता हूँ तो इस photo को हम select करेंगे यहां से और यह photo अब Google की server पे upload होने लगता है अब जैसा कि आप देखने के दोस्तों इस photo की detail हमें मिल चुका है यहाँ पे इस photo का नाम लिखा हुआ रहा है जिस भी अक्ति के यह photo है उसका यहाँ पे name लिखा होता है जैसे यहाँ पे लिखा हुआ है सलमान खन और उसके बगल में यहाँ पे इस photo की पूरी detail मिल जाती है आपको यहाँ से आप चाहें तो पढ़ सकते है फूर इक जम्पल के लिए यहाँ पे date of birth, height और उसके साथ ही साथ यहाँ पे आपको इस photo की बारे में बहुत सारे आर्टिकल मिल जाती है और उससे related यहाँ पे और भी आपको photo मिल जाती है तो इस तरह से आप अपने किसी भी दुस्त, friend या फिर family member की photo की detail आप ले सकते है उमीद का तो यह छोटी से वीडियो आपके काम क्योंगी आपके helpful होगी दुस्तों अगर वीडियो अच्छे लगे तो इसे like कीजिएगा, share कीजिए अपने दुस्तों में WhatsApp फेस्बूक ग्रूप में और एसे ही simple simple वीडियो में अपने चैनल प्ले क्याते रहता हो तो आप मेरे चैनल को जुरू subscribe कीजिएगा मिलते एक नए वीडियो में तब तक कले अपना ख्याल रखेगा, बाई